आपको बता दें, एक शॉकिंग न्यूज़ आप तक पहुंचाने वाले हैं हम। एक हैरान कुन वाक़या और एक दिलदोज़ वाक़या आप आप तक पहुंचाने वाले हैं, क्योंकि वादी कश्मीर में हम लगातार देख रहे हैं कि नौजवानों में एक वायलेंट बिहेवियर देखने को मिल रहा है और ऐसे ही आज एक वायलेंट बिहेवियर देखने को मिल रहा है। शहर Srinagar में ये वाक़या पेश आया है, जिसमें एक लड़की ने एक लड़की को, लड़के को छुरा घोंपा है। आपको बता दें, Kak Sarai का ये इंसिडेंट है जहां पर एक लड़की ने एक लड़के पर हमला बोला है। हालांकि ऐसे इंसिडेंट हमें बहुत रेयरली कश्मीर में सुनने को मिलते हैं, स्पेशली अगर Srinagar की बात करें तो ये जो इंसिडेंट पेश आया है ये दारिश कदल लो, लोकेलिटी है जो कि Kak Sarai की लोकेलिटी है, वहीं पे पेश आया है। मुकामी न्यूज़ एजेंसी के मुताबिक, जो कि Kashmir news ऑब्जर्वर है, उनने बताया कि ये इंसिडेंट जो है, इस इंसिडेंट में एक लड़की ने मुबैना तौर पर एक लड़के पर हमला बोला है छुरे से, यानी यानी कि एक नाइफ से आ, उस पर हमला बोला है और उसको जो है आ, उस उसको इंजर्ड किया है। उसके बाद उसको अस्पताल पहुंचाया गया है। ये लड़का जो है, जो जिसको विक्टिम कह सकते हैं, ये बेमना के रहने वाले हैं और उसके बाद उसको एसएमएचएस हॉस्पिटल पहुंचाया गया है। एसएमएचएस हॉस्पिटल में जो है अभी इस फर्दर इन्वेस्टिगेशन चल रही है, उनका ट्रीटमेंट वहां पर चल रहा है। आपको ये भी बता दें, इस विक्टिम का नाम है आदिल अहमद, जो कि बेमना के रहने वाले हैं। और अगर हम लड़की की बात करें जो कि मुबैना तौर मुलजिम बताई जा रही है, वो उस स्पॉट से फिर फरार हो चुकी है। अब आप खुद सोचिए कि ये इंसिडेंट शायद ही हमने कभी सुना होगा कि जिसमें एक लड़की एक लड़के पर अटैक करती है। हालांकि चाहे लड़का लड़की पर अटैक करे या लड़की लड़के पर अटैक करे, ये एक इलीगल वे है। और कहीं भी अगर कोई गुस्सा है, कोई नाराज़गी है, कोई भी ऐसी समस्या है, कोई भी ऐसा इशू है जो उन दोनों से सॉल्व नहीं हो रहा है, हम नहीं जानते हैं कि उनका रीज़न क्या था, लड़की ने छुरा क्यों घोंपा, ये रीज़न नहीं पता है। लेकिन इतना कह सकते हैं, क्या आप रास्ते में बीचों बीच दिन दहाड़े किसी को छुरा घोंप सकते हैं? नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं हो सकता है। आप देखिए हालात कहाँ है कश्मीर में, हालात कहाँ आप पहुँचे हैं, जहाँ क्राइम रेट आप देखिए दिन ब दिन कितनी बढ़ रही है। आप एसिड अटैक देखिए, आप रेप्स देखिए, आप डोमेस्टिक वायलेंस देखिए, आप देखिए डोमेस्टिक वायलेंस अगेंस्ट मैन वो भी इंक्रीज हो रहा है, ड्रग एडिक्शन देखिए। अब कौन सा ऐसा क्राइम है जो यहाँ नहीं बढ़ रहा है? अफसोस के साथ बताना पड़ रहा है कि ये जो आज Kak Sarai में इंसिडेंट पेश आया है, इसने पूरे Srinagar के रोंगटे खड़े कर दिए हैं कि ऐसा कैसे हो सकता है। हालांकि ये बिल्कुल जायज़ नहीं है कि आ, आ, ऐसा वायलेंट एक्ट हो। आपको बता दें, आ, जो लाइव में दोबारा जुड़े हैं यहाँ पर हमारे साथ साथी जो जुड़े हैं, उनके लिए बता दें कि Kashmir news ऑब्जर्वर जो कि एक मुकामी न्यूज़ एजेंसी है, उनके मुताबिक आज Kak Sarai में एक इंसिडेंट पेश आया जो कि Srinagar का इलाका है, दारिश कदल नाम करके। वहाँ पर एक लड़की ने एक लड़के को छुरा घोंप कर उसको जख्मी कर दिया है, उसके एब्डोमेन में चोट आई है, एक नाइफ से जो है उसको कत्ल करने की, यानी कि एक अटेम्प्ट कह सकते हैं जिसमें उसकी जान जा सकती थी। आपको बता दें, ये इसमें अगर लड़की की बात करें जो कि मुबैना तौर पे मुलजिम बताई जा रही है, वो उस स्पॉट से फरार हो चुकी है, लेकिन जो लड़का बेमिना इलाके का रहने वाला है उसको एसएमएचएस हॉस्पिटल ट्रीटमेंट के लिए पहुंचाया गया है। इन्वेस्टिगेशन अभी इस केस की फर्दर चल रही है, लेकिन आपको यहाँ पर यह भी बता दें, जिस तरीके से हम लगातार देख रहे हैं Srinagar पुलिस जो है एक्टिवली ऐसे केसेस को सॉल्व कर रही है, चाहे हम ड्रग एडिक्शन की बात करें, चाहे हम बढ़ते क्राइम्स की बात करें, चाहे हम वायलेंस की बात करें, लगातार Srinagar पुलिस की ओर से जो है ठोस कदम उठाए जा रहे हैं। तो आ, उनको चाहिए कि इस मामले की भी तहकीकात हो, फास्ट ट्रैक इंक्वायरी हो, ताकि ऐसे इंसिडेंट जो है सामने ना आए, ताकि ऐसे इंसिडेंट से लोग खौफजदा हो जाते हैं, लोगों का बाहर निकलना मुश्किल हो जाएगा, लोगों का एक दूसरे से मिलना जुलना मुश्किल हो जाएगा। Asian News Hub के लिए Srinagar से फजा ज़ैनब।